हेलो गाइस, वेलकम टू आवर चैनल कर ब्रैंड का एंजन और जीप के सेकिंड इंड सस्पेंशन, इसको इंडिया का सबसे सस्ता फोर वीलर भी कहा जाता है, पंजाब, यूपी, राजिस्थान, हर्याना और बिहार में सबसे आदा यूस की जाती है, जुगाड, कई सारे कस्रमाइदेशन्स आप इसमें करवा सक है अपनी पसंद के साफ से, और ये फॉग लाइट, बंपर, कई सारी लाइट्स हैं, और ये ग्रिल, वर्निंग ट्राइंगल है, और ये हैडलाइट, साइड में इंडिकेटर, ऊपर भी लाइट्स हैं, इंडिया में जुगाड इलीगल है, मगर फिर भी लोग अपनी जरूरत के साफ से इसे यूज करते हैं, 5 मिटर लेंथ है, 2 मिटर हाइट है, और लगबग 1600 केजी, कर्ब वेट है जुगाड का, और ये हैं 16 इंच के स्टील वील्स, आगया और पीछे ड्रम ब्रेक्स मिलेंगे, MRF के टायर्स है, वर्डन चैसी, जनरेटर को वील्स और स्टेरिंग से जोड़ कर बनाया जाता है जुगाड को, कई गाड़ियों में पुराने महिंद्रा या निसान के एंजिन्स भी यूज़ किये जाते हैं, फुगगा, कुदुक्का और पियत्रदा भी कहा जाता है जुगाड को, ये लेफ्ट ओवर आटो मुबील बार्ट्स को रियसेंबल करके बनती है, लगबग 35 लोगों को कैरी कर सकती है जुगाड, इसे पिकप ट्रक के हिसाब से भी यूज़ किया जाता है, रियर बंपर, और ये टेल लाइट, बीच में भी लाइट्स हैं, वन टन तक का वज़न उठा सकती है जुगाड, लेडर फ्रेम है, रूरल एरियाज में सबसे कॉस्ट एफेक्टिव ट्रांस्पोर्टेशन सॉल्यूशन है, ये जुगाड, इसको चलाने के लिए कोई लाइसेंस, इंशॉरेंस, पी यूसी या रेटिश्टिशन की ज़रूरत नहीं पढ़ती है, लगबग एक साल की गैरेंटी मैनुफेक्चर्स देते हैं, क्लच प्लेट, एक्सल, गेरबॉक्स और एंजन पर, एक जुगाड होना लगबग 15,000 रुपे तक कमा सकता है एक महीने में, जुगाड का सेकिन हेंड मार्केट भी काफी फेमस है, इनकी लगबग 10,000 रुपीज प्राइस कम होती है हर साल, तीन लोगों की मदद से लगबग तीन दिन लगते हैं एक जुगाड को मैनुफेक्चर करने में, मैनुफेक्चरर लगबग 10% तक का प्रॉफिट कमाते हैं एक जुगाड से, ब्रेक फेल होने पर ड्राइवर को उतर के मैनुफेक्चर ब्लॉक ब्रेक लगाना पड़ता है, रूरल एरियाज में काफी फेमस है यह वाइकल, इसको ट्रांस्पोर्टेशन के लिए काफी यूज किया जाता है, आए पीछे का बूट एरिया देखते हैं, फुल वुड़न फ्रेम है, यहाँ पर आप सीट्स भी लगवा सकते हैं, जरूरत यह हिसाब से, आए ड्राइवर साइड एरिया देखते हैं, वैसे इतनी आगी की सीट्स, सीट्स को भी आप कस्टमाइज करा सकते हैं, और यह आफ्टर मार्केट म्यूजिक सिस्टम, और यह पैडल्स, ब्रेक अक्सिलिडेटर और क्लच, यह आउटसाइड मिरर्स, लाइट है, विनायल अपॉल्स्टरी है, सीट के नीचे भी लॉकेबल स्पेस दी गई है काफी, और यह फूटस्टेप चड़ने के लिए, और यह है फॉर्स स्पीड मैनुट ट्रांस्मिशन, आगे भी स्पेस है, और यह है फिल्ड मार्शल का डीजल एंजिन, और यह है थ्री स्पोक महिंदरा स्टेरिंग, और यह लाइट के कंट्रोल्स, और यहां से जुगार स्टार्ट होगी, और यह अलग इलेक्ट्रिक कंट्रोल्स के लिए, वाइपर तो इसमें है नहीं, और यह है सिंगल सिलेंडर 950 CC, फील्ड मार्शल GF5BD डीजल एंजिन, 10 होर्स पावर है, 93 अनम टॉर्क है, लगबग 20 का एवरेज मिलेगा, 9 लेटर के फ्यूल टैंक से, और लगबग 60 किलोमेटर पर आर के टॉस स्पीड है, 1500 RPM रेटेड स्पीड है, और लगबग 245 kg वेट है, इस फील्ड मार्शल एंजिन की कीमत है, लगबग 62,000 रुपीज, कर फ्यूल एंजिन की कीमत की की मार्शल टैंक से, लगबग 4.5 मी मार्शल एंजिन की मार्शल एंजिन यहां पर हिडनने मुजिक स्टेम आप ऐसे एंजने मेरोली डिस्टार्ट में आप ऐसे एंजने मेरोली डिस्टार्ट में तो कैसा लगा आपको मेड इन इंडिया जुगाड हमें कमेंट्स में बताईए थैंक्यू अजर आप